प्यारे दिल्ली वासियों आदरणीय रोहिणी कोर्ट बार संघ सभी कानूनी अधिवक्ताओं को शत शत नमन। आदरणीय सर्वोच्च न्यायालय, आदरणीय उच्च न्यायालय, आदरणीय डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट्स, सभी सेशन कोर्ट्स और संबंधित सभी एमएम कोर्ट्स, रोहिणी कोर्ट बार एसोसिएशन के और सभी कानूनी अधिवक्ताओं को शत शत नमन। आज हम आपके सामने शेयर करेंगे थाना रानीबाग क्षेत्र के अंदर एक डीडी एंट्री, डीडी नंबर अठारह एक चौबीस एक अठारह दर्ज कराई एसआई प्रवीण ने, ये बोल के कि पुलिस के ऊपर हमला कर दिया गया है और उनके साथ एसआई संदीप और कांस्टेबल अजय और एक महिला पुलिसकर्मी मौके पे मौजूद है और पुलिस फोर्स भेजी जाए। लेकिन उन्होंने ये बात यहाँ पे छुपा ली कि उनके एक बज के दस मिनट पे करी गई और उन्होंने ये बात भी बोला कि उनका मोबाइल, थाने का मोबाइल नहीं मिल रहा। मैंने कई बार प्रयास किया, इसने चट्ठा मुंशी हेड कांस्टेबल भगत सिंह को फ़ोन किया और उसने जाके ड्यूटी ऑफिसर को ये डीडी नंबर अट्ठारह ए के अंदर एक बज के दस मिनट कराया कि पुलिस के ऊपर हमला हो गया, चार पुलिस मौके पे मौजूद हैं, SI Parveen, SI Sandeep, constable Ajay और एक महिला पुलिसकर्मी। और उसके बाद उन्होंने ये दर्ज कर दी एफ डीडी एंट्री और इसके आधार पर बाद में एफआईआर दर्ज हुई डीडी नंबर इक्कीस ए का सहारा लेकर, जो कि एसआई नवीन ने इन्वेस्टिगेशन करके करी, जो कि पूरी तरीके से झूठ थी। साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि इसी डकैती में शामिल, जबकि एक्चुअल में हुआ क्या था कि इन लोगों ने मौके के ऊपर ये चार से ज़्यादा पुलिसकर्मी थे, सरकारी जिप्सी के साथ मौजूद थे, सादी और सीधे कपड़ों में मौजूद थे, जिसको पुलिस ने बाद में एडमिट कर लिया। एविडेंस कोर्ट में जमा होने के बावजूद उस गली में बहुत सारे कैमरे लगे हुए थे, सीसीटीवी, लेकिन पुलिस को पता था कि इन्होंने क्राइम किया है, इसलिए पुलिस जो है उन सब बातों को छुपा रही थी। और उसी दिन सेम डे सत्रह पीसीआर कॉल हुई पुलिस के खिलाफ इस, और पुलिस ने एक्चुअल में डकैती डाली थी घर के अंदर, अपहरण किया था और बहुत सारे महिला पुलिस अधिकारियों को मार पिटाई और गाली गलौज करी थी, जो कि तीन सौ चौवन में ऑफेंस है, जिसमें कहीं से कोई अप्रूवल लेने की जरूरत कोर्ट डायरेक्ट एफआईआर दर्ज करने का ऑर्डर कर सकती है। लेकिन कई एक सौ छप्पन दिन में एप्लीकेशन पेंडिंग होने के बाद लगभग पंद्रह सौ हियरिंग हो चुकी और आज तक चौबीस एक अठारह से लेके आज आप ये देखो सोलह फरवरी 2022 है, आज तक अड़तालीस महीने चार साल महीने साल निकल चुके, कोई केस दर्ज नहीं हुआ। और इसी डकैती में शामिल एसआई संदीप, जिसने डीडी नंबर 26 से दर्ज करी सात बज के पच्चीस मिनट पे, जिसका यह कहना है कि जब हमारे पे हमला हुआ चार पुलिसकर्मियों पे, तो उससे पहले हमला करने वाले दो थे, एक महिला थी और एक बच्चा था, और जबकि मौके पे तीन लोग मौजूद थे और चलती रोड थी, सौ से ज़्यादा पब्लिक विटनेस थी और स्कूल के बच्चे आ जा रहे थे दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं के, जो कि उस गली से, और कोई पब्लिक विटनेस आज तक इस कोर्ट में पेश नहीं कर पाई। किसी चार्जशीट में इन्वेस्टिगेशन में लगभग सत्तर अस्सी सौ के लगभग चार्जशीट आ गई। शुरुआत में चालीस से पचास चार्जशीट में पुलिस ने कोर्ट से, सेशन कोर्ट से, एवं कोर्ट से कांस्टेबल प्रवीण यादव, एएसआई बलराज जो आरटीआई रिप्लाई में आया, सरकारी जिप्सी और इन सबकी प्रेजेंस छुपाई। और जबकि महिला पुलिसकर्मी हेड कांस्टेबल भगत सिंह के साथ लगभग एक बज के ग्यारह मिनट में मोटरसाइकिल पर वहाँ पहुँची और पहुँचने के बाद वहाँ पे वो चौदह मिनट तक भगत सिंह नीचे खड़ा रहा और लोगों से पूछताछ करता रहा घर के मुखिया के बारे में। इतने सब अपराध इन्होंने अंजाम दिए और एस एच ओ परवीन अलावत था, उनकी मिली भगत में शामिल और भी कई आदमी थे मास्टरमाइंड, जिनका इस रानीबाग क्षेत्र में प्रॉपर्टियों पर कब्जा करना, लोगों की सरकार की प्रॉपर्टी पर कब्जा करना, लोगों को मजबूर करना कि मकान उनसे बनवाएँ, अगर ना बनवाएँ तो वो पुलिस का एमसीडी का सहारा लेके उनका मकान सील करवा देते हैं और फिर उनको फंसा लेते हैं और उनको अपने जाल में अपने द्वारा बयाने बयाने पर्चे कानूनी दांव पेचों में फंसा के कई पुलिसकर्मी इनके पार्टनर हैं, जिनकी अवैध संपत्ति करोड़ों रुपए की लगी हुई है, जिनकी सीबीआई, ईडी और डीआरआई से जाँच होगी तो ये पता चलेगा इनका हवाले का कारोबार है। ये सब लोग यहाँ दिल्ली की जन, यहाँ मासूम जनता को लूट रहे हैं और जो आदमी इनके खिलाफ आवाज उठाता है तो जो पुलिस के आला अधिकारियों तक ये लोगों ने अपनी आर डब्ल्यू एन जी ओ बना के वहां पहुंचते हैं। नेताओं को इन्होंने कड़ी के तौर पर रखा हुआ है। और साथ ही मैं बताना चाहता हूं कि इस डकैती की सूचना उस दिन संबंधित एसीपी राजा बंटिया सरस्वती विहार को दी गई, एसएचओ को दी गई, DCP north west Aslam Khan madam को दी गई, जॉइंट सीपी सागर हुड्डा को, जो डॉक्टर सागर हुड्डा जो पुलिस हेडक्वार्टर में थे उनको जाके दी गई। क्षेत्र चुनाव लड़े हुए जनप्रतिनिधि और सामाजिक पत्रकारों और स्थानीय पुलिस ने एसएचओ परवीन बलावत और इन सब पुलिसकर्मियों ने गुमराह किया आदरणीय डीसीपी असलम खान साहब को, जॉइंट सीपी एनआर साहब को, डॉक्टर सागर हुड्डा को जो कि स्पेशल सीपी वेस्टर्न रेंज है, सभी तमाम पुलिस अधिकारियों को, न्यायालय को, सबको धोखा लगाया, चूना लगाया इन लोगों ने, झूठी रिपोर्टें दी जो कि बहुत बड़ा गंभीर अपराध है। और एक बार नहीं दी, बीस दिन के अंदर कम से कम दस रिपोर्टें इन्होंने झूठी कोर्ट के अंदर फाइल कर दी, जिसमें परवीन यादव का नाम छुपाया, सत्रह पीसीआर कॉल छुपाई, टाइमिंग छुपाई। जब इनकी आगे जांच बढ़ी और जब बहुत इन्होंने सबूत मिटाए, हर तरह के झूठी एफआईआर दर्ज करी गवाहों पे, फिर भी जो कि कहते हैं कि सच को कोई पराजित नहीं कर सकता, और सच सामने आया जब 109 नंबर गोपाल कृष्ण आदरणीय जज साहब आए और उन्होंने बाईस बारह अठारह को रोहिणी कोर्ट ज्वाइन किया था और उन्होंने आते ही फैसला कर दिया, सत्रह एक उन्नीस को दूध का दूध पानी का पानी कर दिया और उन्होंने तुरंत कई ऐसे फैसले करे दस दिन के अंदर, जिसके बाद जो पुलिस ने मोबाइल डकैती में छीने थे एक बज के बीस मिनट पे ऐसे परवीन ने, उन मोबाइलों में तीन सिम चल रही थी, दो मोबाइलों में, और दो सोलह जीबी के कार्ड थे जो कि चार सौ नौ में ऑफेंस है। आज तक वो सोलह जीबी कार्ड कोई पता नहीं, ना ही पुलिस ने उसके जांच के लिए कुछ किया। और मैं साथियों ये बताना चाहता हूं कि उस डकैती के अंदर उनके जो ऑफेंस उसमें मोबाइल में रजिस्टर्ड थे वो छीन के ले गए, जिसको उन्होंने साढ़े सात बजे जमा तराशी में दिखाया और आरटीआई में बताया कि चौबीस एक अठारह के बाद ये कभी फोन खुले नहीं। तब भी जब सीरियल जीपीएस आदरणीय जज साहब के आदेश से निकलवाई गई तो उसके अंदर साफ साफ आ गया कि बिल्कुल कि ये मोबाइल खुले हुए थे पच्चीस छब्बीस तक भी, और इनके अंदर से जो सबूत था वो नष्ट कर दिया। ये एफएसएल की रिपोर्ट रोहिणी की कहती है और कोर्ट में रिपोर्ट मतलब संबित है। तो इसके बावजूद मैं सर ये बताना चाहता हूँ आप लोगों को, सभी कानूनी अधिवक्ताओं के रानीबाग का जब कोर्ट कोई भी केस सुने, कोई भी कोर्ट तो वो ज़रूर ध्यान रखे कि ये लोग टेम्परिंग करते हैं, कोर्ट के साथ खेल करते हैं, कोर्ट के सम्मान का आदेश नहीं करता। बाईस दो अठारह का भी आज तक इन्होंने आदेश अभी तक कोर्ट के अंदर अभी उसको कंप्लाई नहीं किया है। बहुत सारे इनके खिलाफ अपराध हैं और ये लोग कोर्ट के साथ खेल खेल रहे हैं, कोर्ट को गुमराह करते हैं क्योंकि इनका नायब कोर्ट थाने में मौजूद होता है। वो बजाय कोर्ट के और उनके बीच में कड़ी बनने के तौर पर कोर्ट की जुडिशियल प्रोसीडिंग को वहाँ के स्टाफ को गुमराह करता है, क्या करता है मैं नहीं जानता, इसके बारे में जाँच होनी चाहिए पर्सनल कस्टडी में लेके। और ये डकैती किससे कहने पे और जब डकैती में लूटे हुए डेढ़ लाख रुपए और कागज़ थे, उसकी आज तक रिकवरी नहीं हुई और ना ही इस पर आज तक कोई एफआईआर के आदेश पास हुए। जब तक कोई एफआईआर की डायरेक्शन नहीं होगी तो वो पैसे की रिकवरी कैसे होगी और वो किसमें पैसा बटा, किसके पास गया, ये सब कुछ आज सवाल घेरे के अंदर है। सब कुछ की इतनी पंद्रह सौ के लगभग हियरिंग होना एक बड़ी बात है। मैं डिस्ट्रिक्ट सेशन जज पूर्व आदरणीय रजनीश भटनागर साहब का धन्यवाद करता हूँ, जो कि इस टाइम ऑनरेबल हाई कोर्ट के अंदर दिल्ली की जस्टिस हैं। उनकी बहुत मदद रही कि उन्होंने एक हाथ से लिखे हुए कागज़ को भी कंप्लेंट के अंदर बदल दिया। अनुराग ठाकुर जी जज साहब थे एक सौ तेरह नंबर कोर्ट में, उनका भी मैं धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने एक एफिडेविट लेके हमारी इस कंप्लेंट को छप्पन तीन में कन्वर्ट कर दिया। सबूत देखने के बाद आदरणीय सागर हुड्डा जी का भी धन्यवाद करता हूँ, जो क्रिश्चियन ज्वाइंट सीपी थे, जिन्होंने सात दो अठारह को इंक्वायरी के एक महीने के जाँच के आदेश दे दिए। सारे सबूत देखने के बाद कि जब उन्होंने लग दिया कि पुलिस ने इतने ज़्यादा ऑफेंस किए हैं और नकली फर्जी डीडी एंट्री और एफआईआर करी है, सबूत देखे, सीसीटीवी देखे और पुलिस की प्रेजेंस छुपाई गई है, जो कुछ भी देखा गया सभी सम्मानित अधिकारियों ने, तब भी इन लोगों ने क्या चाल खेली, क्या जाल फेंका, इसके लिए इनको पर्सनल कस्टडी में लेकर जाँच करने की ज़रूरत है और उसके बावजूद आज तक ये लाइन हाजिर तक नहीं हुए। ऐसा ही प्रवीण जो कि मलाईदार पोस्टिंग यहाँ से इसका ट्रांसफ़र हुआ फरवरी में, इस जाँच के चालू होते ही पहले ये जहांगीरपुरी थाने में गया, वहाँ से मोरिस नगर सर्किल स्टाफ गया, वहाँ से बल्ली मरान चौकी इंचार्ज लगा, वहाँ से तीस हजारी चौकी इंचार्ज, और अभी कुछ पता नहीं कि कौन सी चौकी में लगा हुआ है। इसके प्रभावशाली कॉन्टैक्ट हैं, कहने के सुनने में आया कि एक बहुत बड़ा स्पेशल सीपी स्तर का अधिकारी को भी ये ब्लैकमेल करता है। अब पता नहीं ये सच है या झूठ है कि हमारे को ये बात किस तरीके से पहुंचाई गई है, इसके पीछे क्या आ, इसका मकसद है। लेकिन कुछ ना कुछ दाल में काला ज़रूर है कि जो आज तक इसको एक लाइन हाजिर तक नहीं किया गया, एक दिन के लिए भी बहुत बड़ा अधिकारी और इसी को डकैती के लिए चुना गया। और इसी अधिकारी को कोई ज़रूरत नहीं थी चौबीस एक अठारह को फोर्स लेके आने की, क्योंकि दस एक अठारह को इसने मुझे फ़ोन करके बुलाया। इस आदमी ने इसको स्पेशल राजा बंटिया जी ट्रांसफ़र करा के लेकर आए यहाँ पे, और उससे पहले ये आदर्श नगर थाने में था ये गैंग, और इन लोगों को इसको मेरे से ए से केवल सिंह ने लाया, ये भी बहादुरगढ़ रहता है, कांस्टेबल अजय बहादुरगढ़ रहता है, और ए से केवल सिंह भी बहादुरगढ़ रहते हैं, और ऐसे केवल सिंह एक कर्तव्य पुलिस अधिकारी थे, रानीबाग से तबादला करवाया गया। उन्होंने इनसे मुझे मिलवाया था और तेईस एक अठारह को उन्होंने मेरे को बकायदा वहाँ बुलाया था कनॉट प्लेस में, जब उनकी पीसीआर की ड्यूटी थी और बारिश हो रही थी। मैं मेट्रो पकड़ के वहाँ गया और उन्होंने मुझे बताया कि पुलिस के मंसूबे ठीक नहीं है, एस एच ओ प्रवीण अलावा तुम्हारे पे कोई ना कोई गलत तुम पे एफआईआर दर्ज कर सकता है, हमला करवा सकता है, तुम सावधान रहना। तुम्हारी राष्ट्र जो के प्रति जो आ, आ, आपका मकान भी कब्जा कर सकते हैं ये लोग, कुछ भी कर सकते हैं। बहुत ही एस्टीम लैंड माफिया से इनका हाथ मिला हुआ है। तुम्हारे मकान को सील कराने के पीछे भी लैंड माफिया का हाथ था, जो कि तीस छह दो हज़ार आठ से आज तक सील है। तो ये सब बातें मैं आज साथियों से शेयर कर रहा हूँ कि किस तरह से रानीबाग थाना क्षेत्र में गैंग एक्टिव। अब मैं मेन मुद्दे पे आता हूँ कि एक बज के दस मिनट पे जो उसने बात दिखाई ऐसा ही प्रवीण ने कि हम चार पुलिसकर्मी हो गए, हम पे हमला हो गया, फोर्स भेजी जाए और हेड कांस्टेबल भगत सिंह ने कराया। और जबकि हेड कांस्टेबल भगत सिंह ही उस महिला पुलिस के साथ वहाँ पे लगभग एक बज के ग्यारह मिनट में पहुँचा, एक बज के दस मिनट डीडी एंट्री एक मिनट में उस जगह पहुँच गया जहाँ सुबह ढाई घंटे में पुलिस पहुँची और चौदह मिनट तक उसने नीचे वेट किया, ब्राउन जैकेट पहन के आया और काली डिक्की वाली मोटरसाइकिल लेके और लोगों से पूछताछ करी। कितनी झूठी एंट्री है, जो आदमी दर्ज करने वाला है वही बंदा मौके पे एक मिनट में पहुँचा और चौदह मिनट वेट किया, ये भी छुपाया गया। एएसआई बलराज आरटीआई रिप्लाई के दौरान से इन्होंने बताया कि जिप्सी के अंदर मौजूद था, जबकि लोगों के अंदर कि कोई कहता कि जिप्सी खाली थी और सारे सौ से ज्यादा पब्लिक विटनेस स्कूल के बच्चे तक आ जा रहे थे कि उन तक के भी गवाना आज तक गवाही पुलिसकर्मियों ने ली। और जिस दिन विजिलेंस इंक्वायरी की जाँच बैठ गई तो उस जाँच के अंदर भी इन्होंने झूठ बोला और जो आदरणीय एडवोकेट के के खट्टर के बयान छुपाए और आदरणीय एडवोकेट हरदेव चड्डा जी जो कि सैनिक घर में रहते हैं, उन्होंने मिलवाया और बहुत सारे बयान इस पर टेम्पर किए गए। और मैं बताना चाहता हूँ, इसी डकैती में शामिल ऐसा ही संदीप ने डीडी नंबर छब्बीस ए दर्ज करी और सात बज के पच्चीस मिनट में चौबीस अठारह को, जिसमें कहता है कि हमारे पे हमला होने से पहले, चार पुलिसकर्मियों पे हमला होने से पहले वो ये कहता है कि कांस्टेबल अजय ने विक्टिम के मुखिया को फोन फोन किया था, जिसकी कॉल डिटेल निकलवाने के बाद पता चला कि लगभग तीन मिनट तेईस सेकंड कॉल थी एक आठ से ग्यारह बीच में, यानी कि जो कुछ भी हुआ वो एक आठ से पहले हुआ और एक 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 बजे के बीच में हुआ, जैसा इनका आरोप था। ये पूरी जगह से झूठ है, ये सारी चीज सामने आ चुकी है। सीडीआर जीपीएस से ये भी पता चल गया कि फोन कभी भी एम टू के गया ही नहीं, जब फोन एम टू के गए नहीं तो विक्टिम वहां गया नहीं, तो ऐसे ही नवीन ने झूठी एंट्री दर्ज कराई कि मेरे को वहां एम टू के पे में वो मिला और उसने मेरे को धमकी दी, ये करा वो करा, सब कुछ झूठ है। और कोर्ट के सामने सारे सबूत मौजूद हैं, सारे तो नहीं लेकिन इंटायरिंग सबूत मौजूद हैं। और डकैती के लूटे हुए डेढ़ लाख कहाँ है, कागज कहाँ है, इसकी आज तक कोई जवाब किसी के पास नहीं है, कोई जांच में सवाल नहीं है, विजिलेंस इंक्वायरी में नहीं है। विजिलेंस में इंक्वायरी में बहुत सारे लोगों के बयान है। कांस्टेबल मोहन ने प्रभावित किया, गवाहों के घर पे तीसरी मंजिल तक चढ़ा जब विजिलेंस पीएच की इंक्वायरी चल रही थी, जो कि एक अपराध है। और अभी रिसेंटली उसका ट्रांसफर हुआ, वो भी एक सब पुलिस अधिकारियों खास चहेता अफसर था, तीन साल से ज्यादा यहाँ पे रहा एक कांस्टेबल, और बहुत प्रयास के बाद वो यहाँ से स्थानांतरित हुआ, लेकिन केस को भी प्रभावित कर रहा है। यहाँ पे बिल्डरों के मकान में वो रहता था, हमने उसकी बारे में जब सवाल उठाए तब उसने मकान वहां से चेंज करे। तो ये गंभीर अपराध यहाँ चलते आ रहे हैं। कोर्ट न्यायालय देखे कि डीडी नंबर छब्बीस ए में झूठ बोला गया, डीडी नंबर अट्ठारह ए में झूठ गया हुआ, इक्कीस ए में झूठ बोला गया, अट्ठाईस ए में झूठ बोला गया, कोर्ट चौबीस एक अठारह से लेके और अट्ठाईस फरवरी के बीच में जो दस से ज़्यादा स्टेटस रिपोर्ट अलग अलग कोर्टों में और सेशन कोर्ट में फ़ाइल करी गई, उन सब में झूठ बोला गया। उनमें सब में छुपाया गया कि भाई ये जो है सत्रह पीसीआर कॉल हुई, उसमें यह बात छुपाई गई कि कांस्टेबल पे परवीन यादव, बलराज, सरकारी मौसम मौजूद था तो ये बात छुपाई गई कि जो महिला पुलिसकर्मी थी वो एक दस के बाद पहुँची और जिसके ऊपर फिर हमला कहाँ से होगा, उससे ये बात छुपाई गई कि जो पुलिस ने कस्टडी में फ़ोन लिए थे और जिसको वो कहते थे कि एम टू के सिनेमा हॉल है तो वो फ़ोन के अंदर से एक बज के ग्यारह और बारह मिनट के बीच में विक्टिम की महिला के और उनके आपस में बात कैसे हो गई जो फ़ोन पुलिस की कस्टडी में था एक बज के बीस मिनट पे। और फिर इस डीडी नंबर अठारह के हिसाब से तो ये बात साबित होती है कि पुलिस के बाद एक बज के आठ मिनट से पहले वो फ़ोन थे। तो फिर एक बारह पे कैसे फ़ोन पे बात हुई, एक तेरह के ऊपर पीसीआर कॉल कैसे हुई इन फोनों से, जिसकी वॉइस रिकॉर्डिंग हमारे पास मौजूद है। साफ़ साफ़ नज़र आ रहा है कि पुलिस ने झूठी डीडी एंट्रियाँ करी, गंभीर अपराध करे, अपनी डकैती को जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने झूठी डीडी एंट्री करी, झूठी एफआईआर करी, झूठी मनगढ़ंत स्टोरियाँ बनाई, जिसके सारे सबूत सीडीआर के निकलने के बाद कोर्ट के सामने है और सीडीआर की भी जीपीएस लोकेशन वगैरह इन्होंने टेम्पर करके कोर्ट में इंडियन एविडेंस एक्ट पैंसठ बी के साथ जमा कर दी, एक सौ सात नंबर न्यायालय में, जो कि इस टाइम चार सौ नौ नंबर न्यायालय में लंबित है कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट और डिपार्टमेंटल इंक्वायरी के तौर पर, जो फाइंडिंग ऑफ़ फैक्ट के ऊपर पेंडिंग है। ये देखने की बात है कि कितना गंभीर अपराध पुलिस करती आ रही है और इनको कोई रोक नहीं पा रहा। इन्होंने कोर्ट से हर बात छुपाई, विजिलेंस जाँच में ये बात भी छुपा ली कि कांस्टेबल मोहन ने गवाहों को प्रभावित किया, नकली डीडी एंट्रियाँ काटी, इन्होंने गवाहों के ऊपर एक सौ अट्ठासी की और दो सौ तिरासी को सच ना बोल सके। क्यों नहीं कोई फिर आज तक इन्वेस्टिगेशन इस केस में हो रही, समझ में नहीं आ रहा। कोई कहता है कि इसमें अस्सी पुलिसकर्मी इन्वॉल्व थे, थाने के अंदर नकली, थाने के अंदर माल खाने के अंदर मोबाइल खोला गया और खून खोलेगा जो अपराधी अपराध करेगा उसका एक मोटिव होता है। इन पाँच आदमियों ने जो डकैती डाली और जो इनके साथ बाहर पुलिसकर्मी खड़े हुए थे और जिनके खिलाफ सबूत था इसके अंदर और जिन पुलिस अधिकारियों के और लैंड माफिया कहने पे ये सब हुआ, उनको बचाने के लिए ये मोबाइल के अंदर से एविडेंस ने डिस्ट्रॉय कर दिया। गंभीर अपराध है। कोर्ट में आगे पुलिस कुछ बता नहीं रही और इस रोहिणी कोर्ट के प्रेसिडेंट जो बार के प्रधान है आदरणीय इंदर सिंह सरोहा साहब और 20 से 25 एडवोकेट इस केस में अपीयर हो चुके हैं अलग अलग टाइम पे और वो इसमें फ़र्स्ट एडवोकेट थे। आज वो भी ये चीज़ को देख लें कि जब रानीबाग का केस है, अभी हाल के अंदर ही हमारी जानकारी में आया, एक सौ तेरह नंबर कोर्ट में केस चल रहा है। एक एडवोकेट अश्विनी गौर के ऊपर ने भी इनके खिलाफ कम से कम 25 से तीन आईपीसी सीआरपीसी सेक्शनों में केस दर्ज कराया है। इससे साफ़ साफ़ मेरा एक सौ चौबीस बटा अठारह एफ़ I R दर्ज हुई इसी रानीबाग थाने से छह पाँच अठारह, जिसमें बारह दस से पंद्रह पुलिसकर्मी सस्पेंड हुए। हेड कांस्टेबल राजेश राणा के खिलाफ एक सौ छप्पन दिन लंबित है। इसके अंदर कितनी ही एफआईआर इस कोर्ट थाने के खिलाफ दर्ज था, जिसको ये दबाव कराया गया तो विड्रॉ कराए थे। और पूर्व पुलिस अधिकारियों भी बहुत आरोप है, लाइन हाजिर सस्पेंड बहुत अधिकारी हुए और कोई इनको बदलाव आज तक भी रानीबाग थाने में देखने को नहीं आ पा रहा कि आखिर क्या करा जाए, कुछ समझ में नहीं आ रहा। बस मैं तो यही कहूँगा कि आज 16 फरवरी 2000 को जहाँ दिल्ली पुलिस को एक का एक गौरव है, जिसको मैं नमन करता हूँ, और जो हमारे पास सीबीआई के प्रमुख आदरणीय दिल्ली पुलिस में श्री राकेश अस्थाना जी आए हैं, उनसे मेरा ये निवेदन है कि वो इसकी जाँच करवाएँ। और अब special CP law and order western range Sagar doctor Sagar Hooda ji भी दोबारा आ गए हैं और उनके अंडर में रानीबाग थाना है। अब वो ये अपने पुराने आदेश को देखें कि किस तरीके से उनको धोखा और चूना लगाया है इन रानीबाग पुलिस वालों ने, इसकी जाँच कराएँ। और डीसीपी असलम खान जी, मुझे नहीं पता कहाँ पोस्टेड है, वो भी चाहूँगा कि इसकी जाँच कराए कि किस तरह से उनको गुमराह करके उनसे कागजों पर साइन लिए गए और इन सभी लोगों की जो बयान गायब करे गए हैं और जिन लोगों को गवाहों को धमकी दी जा रही है, एक फेयर प्रोसीडिंग के लिए उच्च स्तरीय जाँच हो और जल्द से जल्द एफआईआर के आदेश हो कि अगर न्यायालय से अगर इतने लोगों के बयान लेने का प्रक्रिया हुई तो मुझे ये लगता है कि ये इंसाफ तीस पैंतीस साल लटक सकता है और इंसाफ की देरी इसके अंदर लगभग नब्बे परसेंट आदमी ऊपर जा चुके होंगे, जाँच अधिकारी भी, क्योंकि इसके अंदर जो एफआईआर और इन्वॉल्वमेंट दर्ज करी गई है वो सब जाँच के दायरे में है और उसमें दो पुलिसकर्मी रिटायरमेंट पे हैं और कई लोगों की डेथ भी इस केस से जुड़े हुए लोगों की हो चुकी है चार साल के अंदर। अब ये नहीं पता कि वो नेचुरल डेथ मर रही है या पुलिस की कोई साजिश है और क्या हो रहा है, मुझे मैं कुछ नहीं कह सकता स्पष्ट तौर से, लेकिन मन में संशय बना हुआ है, मुझे खुद की जान को खतरा है कि पुलिस कभी भी कुछ भी कर सकती है। इनके पास लैंड माफिया, इनके जेल में आदमी है, आए दिन अखबार में आ रहा है कि किसी के साथ कुछ ना कुछ कांड हो रहा है, वहाँ से फिरौती वसूल कराई जाती है और सब पुलिस के इशारे पर होते हैं। पुलिस का एक पूरा जाल बना हुआ है। मैं कुछ भी नहीं कह सकता इस टाइम फिलहाल, पर मुझे इतना पता है कि पिक एंड चूज पॉलिसी पे मकान सील कराए जा रहे हैं, पिक एंड चूज पॉलिसी पे यहाँ मकान तोड़े जाते हैं, पिक एंड चूज पॉलिसी पे सील खुली जाती है, पिक एंड चूज पॉलिसी पे यहाँ मकान बिक जाते हैं, पिक एंड चूज पॉलिसी पे रजिस्ट्रार पैसे लेके काम करता है, पिक एंड चूज पॉलिसी पे यहाँ सब काम हो रहे हैं, बिजली का डिपार्टमेंट, दिल्ली जल बोर्ड, सब आदमी यहाँ मलबे के ट्रक आ जा रहे हैं। कोरोना तक में काम हुआ है, आप यहाँ पे अगर डाटा निकाल के देख लो, सफेद पोश हाथी यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो इन सबको रोकने के लिए मैं ये चाहूंगा कि उच्च स्तरीय जांच हो, न्यायालय दखल दे, आदरणीय सर्वोच्च न्यायालय, आदरणीय उच्च न्यायालय, डिस्ट्रिक्ट सेशन जज नॉर्थ वेस्ट आदरणीय सुरेश गुप्ता जी और तमाम संबंधित सेशन और एमएम कोर्ट से मेरी गुजारिश है कि वो इस केस के अंदर संज्ञान लें और इन पुलिस वालों के कंडक्ट लें ताकि न्याय के प्रति आस्था बनी रहे, लोगों के अंदर विश्वास और उम्मीद टूट ना पाए। और पुलिस, दिल्ली पुलिस का जो गौरव है, आज भारत में एक सबसे पुलिस का एक दर्जा प्राप्त है, उसका भी प्रति आस्था बनी रहे, लोगों के मन में आस्था जो है वो निराशा में ना बदल पाए, उम्मीद ना उम्मीद में ना बदल पाए। ये सब चीजों को आज सरकार ध्यान दे, दिल्ली पुलिस ध्यान दे और इन जो पांच पुलिसकर्मियों जो डकैती में जिन्होंने डाली है इनको सख्त से सख्त सजा दे और इनका साथ देने वालों को भी सजा दे। और जो इन्होंने अपने ही विभाग के और न्यायालय के साथ छल किया है, अपने विभाग की डीसीपी मैडम और ज्वाइंट सीपी मैडम को जो धोखा दिया है इन्होंने, क्या से क्या साल खेला है, इसकी पुलिस कस्टडी में लेकर इनकी जांच हो, तत्काल इनको लाइन हाजिर किया जाए, क्योंकि इनका नेक्सस और इनका मुखबर रानी बाग में एक्टिव है, ऐसा ही प्रवीण का भी, ऐसे संदीप का, ऐसे संदीप के खिलाफ के एन काटजू मार्ग में मेरे को जानकारी में हासिल आया है कि एक पंडित के साथ फ्रॉड किया गया है और उसको बेचारे को मार पिटाई करके और उनके परिवार वालों से एएसआई संतोष की मदद से उगाही करी गई है। तो ये भी मामला एक सौ तेरह नंबर कोर्ट में लंबित है। कोर्ट इस भी संज्ञान लेंगे, कंडक्ट देखे, जैसे अपराधियों को कंडक्ट मंगाते हैं, इनके खिलाफ तमाम कंप्लेंट एक सौ छप्पन दिन को एक दिन के अंदर लगाया जाए एक सौ तेरह नंबर कोर्ट में, ताकि विक्टिम को हॉस्टाइल करने की बजाय हौसला मिले और सब लोग मिलके यहाँ पे जो है इनका कंडक्ट न्यायालय के सामने रखें और न्यायालय अपना फैसला सुनाए और दूध का दूध और पानी का पानी हो सके, विक्टिम को इंसाफ मिल सके, ताकि 26 जनवरी 1950 को जो आदरणीय डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर सामने जो संविधान देश को दिया है उसका फायदा इन देश के नागरिकों को मिल सके कि कोई भी कानून इस देश की जनता से और उसके अधिकारों से ऊपर नहीं है, क्योंकि आज़ाद देश में हमने सांस ली है और आज़ाद देश में सांस लेने की वजह से हमारे को ये पहचान मिलती है कि हम हिंदुस्तान के आज़ाद नागरिक हैं और हमारे संवैधानिक अधिकार हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार हैं, उसका हनन नहीं करना चाहिए। इन रानीबाग पुलिस वालों को इनके खिलाफ सख्त जांच होनी चाहिए। इसी के साथ सबसे जय हिंद, जय भारत, जस्टिस क्रांति जिंदाबाद।